कि मेरे पेड़ा दोस्त बहुंसारे बच्चों का डिमांड आया है कि सर्थ अंग्रेजी में लिखना नहीं आता सर अंग्रेजी में सोचना नहीं आता बेस काम करें तो मैं आपकी लिए आज एक सिंपले से मेस्सिप्स लाओं जिसके थू आप अगर इस स्टेप को सिक ली तो आपको कह रहा हूं अगर जी लिखना बोलना पढ़ना सुसना सबाझ जाएगा कोई भी तुफान संटेज तो बस जैसे मैं कह रहा हूं साथ स्टेप दे रहा हूं शाथ को छोड़ना मत एक स्टेप पर विचार करो एक एक स्टेप पर सोचो एक एक स्टेप पर राम से विचार करकर के फिर सोचो कि करना कैसे है होगा कैसे कैसे हम बोल सकते हैं कैसे लिख सकते हैं अभी इसे देखते हैं और आपको स्टेप याद करा रहता हूं आप एक स्टेप पर चलने का प्रयास क और अभी से लिखना भी आएगा, बोलना भी आएगा, सोचना भी आएगा, देखते हैं फ्राइब करके, हमने क्या कहा, 7 simple steps, 7 simple steps to write, speak and think English. हम आपको 7 steps दे रहा हूँ, 7 steps दे रहा हूँ, simple steps जिसके तुरू आप लिख पाओगे, speak कर पाओगे और सोच पाओगे, यह 7 steps क्या है, देखते हैं, पहला step, सबसे पहला काम, आपके पास मिले, तो क्या करना है वो सुझना, start, reading, English, book daily, सबसे पहला काम करना है, बचा, कि start reading English books daily, कितने मिनट्स है? 10 to 30 minutes, हमने कहा कि start reading English books, 10 to 30 minutes daily, कोई भी English का किताब ले लो, जैसे मालों में अग्रीजी किताब ले लिया, अग्रीजी सब क्या लिया, आप 30 minutes, इसे क्या करना है, पहना है, 30 minutes daily, 10 to 30 minutes, आपको समझ में आए, चाहे नाए, दुनिया कहीं भी जाए, कोई मतलब नहीं, अग्रीजी तुमें आता हो, नहीं आता हो, लिखना नहीं, तो कोई बात नहीं, अस्टार्ट रीडिंग इंग्लिस बुक, 10 minutes to 30 minutes daily, करना क्या हो सुनो, अस्टार्ट क्या करना है, A point, अस्टार्ट करना है, be a good reader, be a good reader, आप एक अच्छा पहाकू बनिये, सबसे पहले अंग्रेजी में बोलना स्कचाते हो, अस्टार्ट कर जाता है, don't feel, don't bother yourself, अस्टार्ट करो, be a good reader, एक अच्छा पहाकू बनिये, बस कोई भी ले ले लिया, जैसे माल ले नूच परे, हमें ले ले लिया, कुछ कुछ भी लिकावा है, कि जोस्ट डिफलेक्स फॉम्दा इवनाइटर स्टर्गल्स, आप बस ले लो, अवले के परना सुरू कर दिया, समझ में आ रहा हो, नहीं आ रहा हो, क्या मतलब रहा हो, कोई बात नहीं, दस मिनट बस उठा लिया, दस मिनट परूँगा, दुसा कोई काप नहीं करूँगा, तो स्टार्ट रिडिंग इंग्रिश बुक, 10 मिनेट्स टू, 30 मिनेट्स डेली, अब बी अ गूट रिडर, इसमें बी पॉइंट, स्टार्ट क्या करना है, तो बी अ गूट राइटर, वी अ गूट राइटर, एक अच्छा लिखाओ बने, आप उसी भी चीज़ को, जैसे मान लो इंग्लिस का बुक से, हमने कोई किताब इंग्लिस का लिया, ये DSL का ये अपना बुक से, ये किताब लिया, सामने रखा, ये कौपी रखा, आप इस गूट राइटर, एक अच्छा लिखने वाला बने, सोचे नहीं क्या लिखना है, अपने मन से कहां से लिखोगे, अपना मन छोड़ो, बस सामने एक बुक रखो, और बुक रखके लिखना सुरू कर दो, कोई भी पेज लो, लिखना सुरू कर दो, तो सबसे पहला काम, बी लिखनर, एक अच्छा सुरूता बने, कहां है सर, तो एक अच्छा सुनिये, अंग्रेजी कोई बोल रहा है, तो इसको सुदिये, कहीं भी नूश पेपर में हो, कोई चीज आप नूश देख रहे हों ग्रेजी में, उसको सुनिये, ध्याल लगाए, दस मिनट से तीस मिनट, हमने कहा, दस मिनट, पहले आप अराम से, दस मिनट यहां, दस मिनट यहां, दस मिनट यहां, और इस सब जब करना आ जाए, तो be a good thinker, be a good thinker, आप एक अच्छा सोचने मला बने, आप जब लिख लिए, पह लिए, तो आप सोचिए एंग्रेजी में, कह आपने क्या पढ़ा अगर आपने सो लाइन पहा, सो लाइन लिखा, सो लाइन सुना, और क्या एक lाइन निकल पाता है, निकल पाता है, आप एक ऐसा काम करिये, अंग्रेजी आपके कदमू तले होगा, अभी सेवर पहला स्श्टेप दिया है, मैंने क्या कहा, सेवर पहला स्टेप कह रहा है, स्टार्ट करो बिया गुड डिडर राइटर गुड लिशनर एंटिंकर देंटू थर्टी मिनट्स आपस देखते जाओ सुरू से लाश्ता कामस देखो अंग्रेजी कैसे नहीं आगा मैं अंग्रेजी जबरदस्ती तुम्हें सिखा दूंगा तुम्हारा मन हो चाहे ना हो सोचना आजाएगा आज से और अभी से अंग्रेजी नहीं आएगा ऐसा कैसे हो सकता है अगला पॉइंट दो कि आप हमने क्या का स्टार्ट सिकंद देखो कि भी आप यहां देखो कि कोई भी चीज़ जैसे मिनिमाइज और मिस्टेक्स सबसे पहला काम करो सेकेंड मिनिमाइज योर मिस्टेक्स अब प्रती दिन जैसे मान लो कि आप कोई भी चीज़ लिख पा रहे हो जैसे मुने वर्ड लिखा डिसीब राइट यह डिसीब लिखा आपको कहा है लिखो डिसीब तो तुम्हें दिया कि पहलम है टो मेरेट टोमिनिमाइज ने का मिस्टेक्स से लिख भी तो चोंग दिसीब आपको जब पहां से मिनिमाइज को पता की जहां भी जुखा ता है वहें को इस यहां ये ज़गाते हैं और जहां लेख गेसे मानन लो तो अचीव लिखना हो तो एसी एच आई भी तो यहां सी नहीं है इसलिए आई आया है तो मिनिमाइज मिस्टेक्स एविडे तो हर दिन अपने मिस्टेक्स को आप इंप्रूब करें जो मिस्टेक्स हो उसको सुधारे मिनिमाइज योर मिस्टेक्स एविडे प्रती दिन आप मुषरी मिस्टेक्स को सुधार करें आप जब पहर हो मालों कोई बड़ तुम नहीं पहपाते हो ए बालों ॉरी प्रम टेटिव आप नहीं बॉल पॉड़ पाते हूं तों कोई बातों तोर दो रु प्रेंटेटिब तो आप experience क displ जहां भी मिस्टेक्स हो रहा हो आप तोर तोर करके परो तो जहां भी चीजे हो आप तोर करके जोर करके जैसे भी यह minimize करना है हर दिन यह आपका दूसरा स्थिप्स था क्या करना है minimize your mistakes everyday प्रती दिन अपने गलतियों को आप कम करें writing में spelling mistakes में बोलने में आप कम करें सबसे पहला काम दो काम यह करना है तीसा काम करना है वह द्रहां दो आप क्या करो तिस आश्टे कि राइट लिखो speak बोलो without any hesitation आप क्या करो कि राइट करो लिखो speak करो बोलो without any hesitation आप के पास ही टेसन वाँ चाहिए कैसे सर आपको बोलना आई गो यूगो देर गो ही गोज़ शीगोज लटा गोज प्रिया गोज़ शुमन गोज राम गोज़ तो जो भी बोलना हो आप बीदाउट ही टेसन बोलो आपको बोलना राभी is coming राम आर कमिंग अगर आर भी बोल दिया तो घवरान नहीं है क्योंकि मीनिमाई तो को रोज करना है तो मीनिमाई जो दिमाग में हो तो बोलो मैं वहां गया था आई वेंडिर तुमें आये थे यू के मेर जो मन करता है अंगरे जी बोलो डर्ना नहीं बस थ्वासा अस्ट्रॉक्टर का प्रियोग करना है जो आप पढ़ी रहे हो ज्ञान है तो जहां ही जिटेसन है ना उसको दूर करना है क्या करा हमने राइट एंड स्पीक इंगलिस बिदाउट एनी हेजिटेशन बिदाउट एजिटेशन आप अंगरे जीओ क्या करो आप लिखो आप बोलो तर आपका संदेंस हो जाएगा यहां पे दहां दे नंबर फॉर पॉइंट इंप्रूफ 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 अपना वोगेबिलरी इंप्रूफ यड्र वोकेलिट प्रती दिन प्रती दिन आपकाइब को इंप्रूफ करो कैसे करे सर जैसे मानलो हमने बेशिक चुशकरण व करें लिया आप करें लिया वोकेब चिंदमत को सब भीजवा दू दूंगा तुमें अपना वाचब दोगा तुम्हारे घर पेचला जाएगा तो इंप्रूब योर वोकाबरी एवीडे आप यहां सबकाब लिया आप जैसे मालो कोई वोकाड लिया एलिया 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 बुक चॉल कॉंसपायर एडिफिस तो कोई भी वोकाब हो अपरचर कोई वोकाब वो प्रती दिन क्या करो इंप प्रती दिन रोज वोकाब क्या करें इंप्रूब करें नंबर नेक्स्ट पॉइंट नंबर फाइब इन नंबर फाइब आज आज एहां करो यूज यूज ही यूज सिंपल संतेंस जिंपल संटेंस क्या प्रियो करो कहां भाई duel यह हूं इन यह वाइटीकिश भेनर वेक्षा आAAAAAAAA इसंटेन्स लहाइज लगारा तोर्सांटेंश मेकोंए वंग्रेजी ऑल व्लीटिय। simple sentence what do you mean speaking English to try to make understand the other people do so to me some job in a house like I use simple sentences simple sentence copy of code while writing job to link real during writing link in a caram a to simple solution while speaking you know the simple sentence probably below by the top on the top of the ball not sick or simple sentence he comes here he goes there you come here I go there they go there he goes there which would be I went there he came there too could be Joe Sunday's at a hole by the simple sentence born in a couple of days don't need to know it's a person to cover it now I am I am a five points six points on the other one that I press the watch six point seven step dinner at the logo six catatumhara watch dekho kya dekho watch English news movies it is now up English my news देखो मूवीज देखो अब यह नहीं कि सर ने कह दिया मूवीज देखो तुम घंटों लगे रहे हो टीवी में ना ना एक आम नहीं करने बच्चे मूवी देखो का मतलब हो गया कोई भी चीज स्वाट मुई बना हो देसमिट कितने देसर तुम लोगो जाला बताओंगा देखना किंदे रहे 20-30 मिनटस जाद में आं आं ट्राइट ऊंडिस्टरंड वाट इसेंग मूवी क्या कहता है नीज में प्रिया कहता है उसको अफ अन्डस्टेंद करने का परेहाँ करो और आपके 10 to 30 मिनटस देली आपको अंग्रेजी सिखना है ना जाहते हो लिखना जा पाना एक जोटो मिलेगा यह नहीं कि सिंपल सर को जादू तो ना सिखा दीजे को टैबलिट देजिए ना बेटाना कुछ भी नियोगा बोलना तुम्हें तो बोलना पड़ेंग लिखना पड़ेगा जैना तो पड़ेगा तो मैं तो यह आम ने का ओँ ह वाच इंग्लीश नि नंबर लाष्ट पाइंड हो फिरिंग उसे नंबर लाष्ट कहता है यूज शीमपल सिंतेंस लेकिन फ्रेम दिसंटेंसी स्टेंस एक फ्रेम दा ऊण इस एन ओं इस्ट जैसे आपको इस अरिए आपको टेंज तो फ्रेम करकर के आप क्या करो कि सब्जेट वर्व के एगरिमेंट को जानोंगे कि वाई सब्जेट सुलर तो फ़र्व सिंगुलर सब्जेट प्लूरर तो फार प्लूरर यह हर दिन इंप्रूमेंट होता रहेगा ग्रामर अपनी जगा बस अभी तुम्हें लिखना सिखना है अभी तुम्हें बोलना चुकना है तो अभी क्या करना ए एक सिस्टेमिटिक काम करना है ग्रामर की वीड़ीयो में देभी लाओं आप शीकायत करते हो से कौन से सीरियल यह नंबर वन पहला वीडिरा हो इसले कि ऐसे वीडियो मैं जो वीडियो जे रहा हूं आप उसके बाद देखते जाओ, सारे वीडियो में नमबर क्यों नहीं रहा है, क्योंकि मालो, मैं नमबर दूँ दस नमबर, अब तुम देखो कि दस नमबर, तुम्हें दिमाग में खटकेगा, यार वन नमबर में क्या था, परेसान हो जाओगे, इसलिए मैं नमबर दूँ नहीं करता, ताकि जो वीडियो देखो, हर वीडियो क्रांती कारी हो, और यह जो सिंपल सेवने स्टेप दे रहा हूँ, यह तुम्हारी लिए क्रांती कारी सावित होगा, पूरे भात में इस वीडियो के फैलाने के लिए धन्यवाद, अब आप तुम सुरू से अन तक देखा, इसके लिए धन्यवाद, बट, अगर आप चाहते हो, कि सिस्टेमेटिक इंग्लिस पढ़ें, सुरू से लाच तक पढ़ें, तो दिल्ली दूर नहीं है, अब आजओ दिल्ली करांती फैलाने के लिए अंग्रेजी का, और तब तुम सिस्टम से पर हो, अगर चाहतों तो इस दिल्ली नहीं आ सकता हूं, घर बैठे पना चाहता हूं, तो कोई टेंसर नहीं, आप www.ds.englis.com पर जाके घर बैठ के लिए पर सकते हो, बहुत सी मामूली फिस में, कोई रख नहीं, धर्मेंसर तुमारे घर पे रहेंगे, कोई इसो की बात नहीं है, जो सिंपल सेवने स्टेप्स दिया, इस स्टेप्स को आप फॉलो करके, उन स्टुडेंस को इसको सेर करो, जिनको इनके अब सकता है, और हर बच्चों की मदद करो, जिनको इसकी जरुवत नहीं है, और एक-एक स्टेप पर बिचार करो, हमने क्या कहा, हर एक स्टेप पर सोचो, बिचार करो, क्या अखिर वो स्टेप सर क्या करना चाहते हैं, क्या स्टेप फूल आप इस पर कमेंट करो और बताओ कितने तरह की बीडियों दूं मैं तुम्हें सिखाने के लिए हमेंसा प्रयासजत हूं हमेंसा काम कर रहा हूं और देखो कितने तरह से बनाओं तुम कमेंट करो और लाइक करके मेरा हॉस्ट अपड़ाओ थैंक्यू बरिमच फिर मिलते हैं अगले बीडियों थैंक्यू मिर्मच्छ